नमस्कार, वेलकम टू केरिल मंत्रा 9.1, मैं कित्यादव आपकी अपने यूट्यूब चैनल में आपका स्वाथ करता हूँ, आच्छी क्लास में हम यूपी ट्रपल सी के लिए वीडियो बंदर होगा और जूनिय अश्रेंड के लिए कंबाइंड तृदे ब्रह्मा स्रीज ले और उससे लिटर डिटेल भी डिसकस करेंगे, तो ये वीडियो आपके एक्जाम के पॉइंट अवी से बहुत इंपोर्टेंट है, ये जो सिरीज हम चला रहे हैं, ये वीडियो बंदर होगा और जूनिय अश्रेंड, जब तक इनके तीनों के पेपर नहीं हो जाते हैं, बेहन भाईयों ने शेल को लाइक, सेर और सब्सक्राइब कर रखा हैं, उनका बहुत बहुत धन्यवाद, तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं, आच्छी क्लास का फश्कोशन देखते हैं, आच्छी क्लास का फश्कोशन है, व्यक्तिक पत्र किनके मध्धे लिखा जाता ह अपसन है, व्यवसाईयों के मध्धे, सरकारी अधिकारीयों के मध्धे, सगे संबंदियों के मध्धे, पाटक और संपादक के मध्धे, तो इसकोशन का राइट अंसर हो जाएगा, व्यक्तिक पत्र मतब व्यक्तिकत रूप से लिखा जाता है, तो अपने सगे संबंदियो डॉक्टर राजकुमार बर्मा ने, महापंडित राहुल संस्क्रातान अन्य ने, आचारे रामचंद शुक्ल ने, आचारे हजारी प्रशाद दिवेदी ने, तो इस question का right answer हो जगा, C option is right, आचार रामचंद शुक्ल ने जो है, आधी काल को बीर गाता काल कहा था, ठीक है, आधी काल को, राहुल संस्क्रातन अन्य ने क्या कहा, सिद्ध सामंत काल कहा, और जबकि हजारी प्रशाद दिवेदी जो चौते option में आपको दे रखे हैं, उन्होंने ही इसका नाम क्या रखाता है, आधी काल रखाता है, आगे चलते हैं हम लोग, इनमें से किस शब्द, कि हम बहु बचाने में हम इसा करते हैं, ठीक है, भोट शब्द और या फिर इसको ओट भी बोलते हैं, भोट या ओट, शब्द कैसा सब्द है, पुल्लिंग शब्द है, ठीक है, आगे चलते हैं हम, निम्लिकित में से कौन सा स्वर कंठ तालब्ब है, कंठ तालब्ब है कौन स सुर दोनों ही कैसे हैं, कंटे तालब्बे हैं, ठीक है, छोटा और बड़ा कंटे हैं, छोटी और बड़ी तालब्बे हैं, और O और O सुर कोश्ठक सब्दे हैं, कुश्चन नमबर फिफ्ट है, बरतनी की दरश्टी से सुद्ध शब्द बताना है, सही शब्द इसमें से कौन सा है, उपसन है समीक्षा, सामीक्षा, समीक्षा, या फिर समच्छा, तो इसमें सी उपसन हमारा सही हो जागा, समीक्षा, ठीक है, समीक्षा, नेस्ट कुश्चन है इसमें भी शुद्ध बर्तनी हमें बतानी है शूशुषा शूशुश इसमें अन्सर पर ही चलता हो डार। जिससे कि कि आपके दिमाग में सहते हैं ज्योग यह अप्शन इसका सही होगा शूशुश्ब सुपर है छोटे हो की मात्र लगेज शू पर बड़े हो अगात का संदी रूप क्या होगा प्रतिधन अगात को अगर हम संदी करेंगे जोडेंगे तो सद्धरूप क्या वनेगा तो प्रतिधन अगात का जो तो इस question में जो समास है, वो आपका अबबभाब है, धीरे-दीरे, तो इस question के जो right answer है वो अबबभाब है, देखो, होता क्या है कि हम यहाँपर धंडे को देखकरके, अबबभीभाब नालाकर, दंद समास लगा болादे, तुर बहुत बहुत है만 सभी जाता है तो इस question में क्या अब भाइबाब, यह question कई बर पूछा गया, धीरे-धीरे कैसे समास है, अब भाइबाब समास है, क्योंकि धीरे और धीरे, तो कोई वड़ नहीं वनेगा, जैसे हमने बोला, एक वड़ रहता है, जैसे मैंने set में एक में कराया था, आपको ध्यान हो तो, अन्जल, क्या क पास रहता है, दुन्द समास रहता है, इसमें क्या समाज रहता है, दुन्द समास रहता है, अब इसका मतलब निकालेंगे, तो क्या निकलता है, अन्द और जल निकलता है, ठीक है, तो वहाँ पर क्या हो जाता है, दुन्द समास हो जाता है, ठीक है, और आ गया, यहाँ पर सान्ध फूरत करने वाले विशिशण होता है तो विश सब्स जो है कैसे कहलाते हैं यहां पर क्या होता option है द्वंद समास होता है दिगु समास होता है बहु विरिये समास होता है या बही भाव होता है तो वहाँ पर दिगु समास होता है संख्या दिखाता है दिगु समास होता है जैसे कि सब्द सिंधु साथ सिंधुओं का समू तो यह भी example किसका है द्वंद समास दिगु समास का आगे बात करें हम लोग question number 11 पर हम आ गए है अनू अनू उपसर्ग से बना सब्द निमलकित मेंसे कौन सा है जिसमें अनू लग रहा हो ठीक है तो देखो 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 पता पढ़ रहा है अनू किसमें आगे लग रहा है अनू बाद में आगे लग रहा है तो इस question का right answer क्या हो जाएगा बी option right हो जाएगा अब इसके जैसे related और भी शब्द क्या क्या बन सकते है जैसे कि यहाँ पर बिवाद बिवाद में अनू लग नहीं रहा है अनू लग रहा है तो यही इसका सही हो जाएगा ठीक है आगे चलते हैं हम लोग फटाफट से निमलकित में सिक कि शब्द में आ उपसर्ग नहीं लगा है नहीं पूश र अलग वर्ड है चूक एक अलग वर्ड है समय आ तीनों में लग रहा पर इसमें अनुज में आ नहीं लग रहा नुज कोई वर्ड नहीं होता है तो डी ऑप्सन इसका सही हो जाएगा आगे चलते हैं हम लोग निम्लिकित में से कौन सा लुटेरा शब्द में प्रत्य प्रत्य ह गया है ठीक है प्रत्यमाने पीछे जुड़ता है ठीक है तो अब देख लेते हैं इसमें कौन सा हमारा फिट बैठ सकता है एरा देखो रा है पीछे रा ठीक है एरा लुटेरा ठीक है लूट से बना है लूट से लुटेरा बना है किस से बना है लूट से लुटेरा बना है तो era जो जुड़ रहा है, तो e option इसका सही हो जाएगा, जैसे कि era किस किसमें लगता है, कम era, चितेरा, पथेरा, लुटेरा, इन सब में era लगता है, आशु शब्द का तत्सम रूप निमलिकित में से कौन सा है, तत्सम रूप हमें बताना है, ठीक है, अब देखो जैसे कि अक्षी, अगर अक्षी का पूछा जाएगा, तो आँख होता है, और चक्षू का पूछा जाएगा, तो क्या होता है, चक होता है, ठीक है, आगे चलते हैं हम लोग, ओट किस्रिणी का सब्द है ओट जो है किस्रिणी का सब्द है तदभव है तत्सम है देशज है या फिर बिदेशज है तो इसमें जो है ओट सब्द जो है तदभव शब्द है कैसा सब्द है तदभव शब्द है ओट ठीक है आगे चलते हैं जामुन शब्द का तत्सम रूप बताना है ठीक है जामुन का क्या बताना है हमें तत्सम रूप बताना है यामुन जम्बू या जम्बून तो जामुन शब्द का जो तत्सम रूप है वो बनेगा आपकर क्या जम्बू बनेगा जामुन का क्या बनेगा जम्बू बनेगा आगे चलते हैं निमलिकित में से कौन साथ सब्द तदभव शब्द है तदभव ठीक है तदभव मतलब कि हिंदी बाला शब्द है और बाकी के सब कैसे होंगे संसकत बाले शब्द होंगे ठीक है तो पंक पश्ट लज्जा ये शिला तो पंक शब्द जो है तदभव बाला शब्द है पंक शब्द कैसा है पश्ट कैसे सब्द है आपका तत्सम सब्द है, तो पश्ट का क्या वनेगा, पीठ वनेगा, ठीक है, और लज्जा जो शब्द है, लज्जा सब्द का क्या वनेगा, लाज वनेगा, क्या वनेगा, लाज वनेगा, आगे चलते हैं हम लोग, घर, पहाड, नदी, कि संग्या, भेद के अंतरगत आएंगे, ठीक है, द्रब्य वाचक हैं, जाती वाचक हैं, भाव वाचक हैं, या फिर गुण वाचक हैं, ठीक है, तो ये सबी सब्द जो हैं, आपके जाती वाचक सब्द हैं, ठीक है, घर, पहाड, नदी, ठीक है, तो ये सब कैसे सब्द हैं, जाती वाच शब्दे हैं। आगे चलते हैं लोग। वो निष्भा कैसे निवलिकीत में से कौँछ चाप्द दरप्वारचक संग्या है। दर्बेवाचक संग्या होता नहीं है, खटाई, मिठाई, दूद या फिर ठंड, तो इसमें जो है दर्बेवाचक संग्या आपकी बनेगी, दूद बनेगा, ठीक है, लुकिट फॉर्म है सारी, दूद होती है, ठीक है, दूद, आपका पानी हुआ, ये लुकिट वाली चीज संग्या उपै कि उवाचक संग्या में जाएंगी, ठीक है, निमलिखत में से कौन सा विशेशन संग्या में नहीं, नहीं बना है, विशेशन जो है, संग्या से नहीं बना है, स्रिमान, दानी, सुंदर, चमकीला, तो इस question का जो right answer हो जागा सुंदर, सुंदर जो है, आपका संग्या सब्द से नहीं बना है ठीक है और बाकी सब बने है ठीक है बाकी सब आपके शब्द किस से बने है आपके संग्या सब्द से बने है ठीक है जैसे कि स्रीमान सब्द स्री से बना है किस से बना है स्री से बना है दानी सब्द दान से बना है चमकीला सब्द चमक से बना है निमलिकित वाक्यों में से एक में सकर्म क्रिया का प्रियोगा किस में हुआ है? में चला, वहन आता है, लड़का सो रहा है, लड़की सिल रही है. अब क्या क्या रहा है? वो सकर्म कर्म के साथ वाले क्रिया. ठीक है तो इसमें क्या हो जाए? लड़की सिल रही है. आगे बात क जागना स्वास्त के लिए अच्छा नहीं है रेखांकित शब्द को पहचाने तो यह जो भर सब्द दिया है इसको पहचानना में इस यह क्या चीज़ है अप्शन है संबंद सूचक अपवे, विशेशन, भावाचक श्रंग्या, समुच्य बोतक अपवे देखे एक बात हमेसे याद रखना कि अगर जब आपको कुछ भी समझ में ना आए तो आप यह देखे कि क्या नहीं हो सकता यह बस सूचिए कि क्या अंसर होगा, आप यह सूचिए क्या नहीं हो सकता तो इससे क्या होगा कि आपके कम से कम दो आप्शन जरूर हट जाएंगे और दो में आपको अंसर लगाना ज़्यादा आसानी रहती है चलिए अब देखते हैं इसके option क्या कहो सकता क्या भर जो है विशेशन है नहीं है तो इसको अटाओ पहले तो अब भर जो है क्या भावाचक संग्या दिख रही है मूबी नहीं दिख रही है, अटाओ इसे अब बात करते हैं संबंद सूचक अपवे है या समुच्य बोधक अपवे है ठीक है तो भर सब्द से क्या संबंद दिख रहा है या समुच्य का बोध हो रहा है तो रात भर जागना तो यहां से संबंद का बात आ रही है रात और जागने के बीच में संबंद दिखा रहा है भारशब्द, तो संबंद बोचक, संबंद सूचक अपवे, ये बन जाएगा आगे चलते हैं, कोशन नमबर 23 है, अर्विंद शब्द का पर्यावाची शब्द बताईए, कमल, गुलाब, कल्प प्रक्ष, या फिर केवड़ा, तो अर्विंद शब्द का जो क्या नमे आपका पर्यावाची बनेगा, वो बनेगा कमल, क्या बनेगा कमल, कमल का पर्यावाची है अर्विंद, ठीक है, इसके और भी पर्यावाची होते हैं, जलाज, पंकज, नीरज, अंबुज, या और सरोज, ये कमल के परहवाची हैं साले हैं आगे बात करें केरभ, नल्नी, चंद्रप्रिया किसके परहवाची सब्दे हैं इन में से किसके परहवाची हैं ठीक है तो चलिए पढ़ लेते हैं कौमुदी, सौदामिनी कुमुदनी या फिर कुमुद कला तो ये जो हैं आपके कुमुदनी के ही, मलब कि सी उप्षन के सब के परहवाची है आगे बात करें कुशन नमर 25 है, अपसरण का बिलॉम शब्द बताना है, अपसरण तो अपसरण का बिलॉम शब्द हो जाएगा अभी सरण, क्या हो जाएगा अभी सरण, ये उपसरण इस राइट ठीक है तिमर, तिमिर शब्द का बिलॉम शब्द बताना है, अपसरण पढ़लने जाएगा फटाफट से, तिमर, आलोक केरण, रंगीन या फिर रंगीन, तो तिमर शब्द का जो बिलॉम शब्द बनेगा, वो आलोक होगा तिमर माना होता है धुंदला, आलोक माना चिंकिला आगे बात करें हम लोग नीती का बिलॉम शब्द बताना है, तो नीती का क्या हो जाएगा, कुनीती सीधे सीधे बिलॉम को लगके बिलॉम सब्द बन जाएगा the option is right कुनीती Qnithi sorry Nithi का कुनीती नहीं बनेगा Anithi बनेगा Qnithi तो कोई बड़णी होता ठीक है Anithi बनेगा मैं गलत बताग네 D option is right ठीक है और कुनीती और सुनीति परसपर बिलॉमसब्द है एक द्रूसरे एक कुनीती का बिलॉमसब्द बनेगा सु आदमी ने तो वोई सब्द रहाद आगया है वहां से आप समझ सकते हैं अब देखते हैं आगे हम लोग तैरती चलती है इसलिए नाव को डैस कहती है रिक्त इस्तान में निम्लकित में से कौन शब्द आएगा ठीक है तो इसमें जो है आपको जो सब्द आएगा तरणी तरण फिट बैठेगा चलिए अंतराश्टी हिंदी कभी सम्मिलन का स्वेम में बड़ा काम है आयोजन में बड़ा काम है संगठन में बड़ा काम है प्रायोजन में बड़ा काम है या आरक्षण में बड़ा काम है तो किस में बड़ा काम बनेगा वह या आयोजन कोई भी आयोजन करते हैं हम लोग अंतराश्टे हिंदी कभी संभिलन का आयोजन हो रहा है तो हिंदी संभिलन का आयोजन स्वेम में बड़ा काम है आयोजन करना उसका स्वेम में बड़ा काम है देखते आगे जो प्रमाण से सिद्ध ना हो सके जो प्रमाण से सिद्ध ना हो सके उसे क्या कहें या अप्रमानप्रमय क्या कहेंगें. त्यर्ने की इक्षा को क्या बोलते हैं? श्रिष्ट संत्र इक्ष्ण त्यल्वतन इक्षा. तो इसको बोलते हैं तितिति इर्षा. बी्ज़ व्यंक्षेश्ट संत्य। क्या हो जागा तिती इर्शा, 32 पे बात करें हम लोग, उसने तो मेरी आखें खोल दी, उसने तो मेरी आखें खोल दी, भ्रहम को दूर करना, किसी बात पर ध्यान ना देना, स्वागत के लिए रहा देखना, अंधकार दूर करना, तो इस question का जो right answer हो जागा, भ्रहम को दूर क नाक का बाल होना, नाक का बाल होना, शत्रू होना, नाक में बिमारी होना, अकारण प्रिय होना, धरिया दिल होना, तो नाक का बाल होना, इसके लिए सही सुद्ध जो बनेगा, वो बनेगा आपका क्या, अकारण प्रिय होना ज्यादा सही लग रहा है, देखो बैसे इस question मे नाक का बाल होने के लिए जो पर्टिकुलर बड़ होता है वो होता अधिक प्यारा होना नाक का बाल का मतलब बहुत ज्यादा प्यारा होना नाक का बाल के समाने वो हमारी पर यहाँ पर प्यारी वाली बात को यह दिनेंगे एक C उप्सन जाता सही लग रहा है आकारण प्रिय होना तो हम इसको लगा सकते हैं सीखो शेत्र होना लगाएंगे ने नाकती विमारी होना लगाएंगे ने दरिया दिल होना लगाएंगे ने तो बस यह ज़्यादा सही है तो इसको हम लगाएंगे एक पंथ दो काज क्या है हमारा एक पंथ दो काज एक पंथ दो काज लोकोगत अगर D option is right, एक ही काम से दो लाब होना, ठीक है question number 35 पर आगया है हम लोग निम्न मेंसे कौन सा वाक्य शरल वाक्य नहीं है, नहीं पर आ रहे हैं, लड़का दोड़ता है बंदर पेड़ पर चड़ रही है मैंने लड़के को बुलाया इस मेले का उद्देश है कि व्यापार में ब्रद्धी हो ठीक है, तो 35 question का जो answer हो जाएगा, वो D option हो जाएगा इस मेले का उद्देश है कि व्यापार में ब्रद्धी हो ठीक है, तो D option इसका ज़्यादा सही रहेगा, सरल वाक्य नहीं है ये और बाकी सब सरल वाक्य है ती से हमें पता पड़ गए सरल वाक्य नहीं है जिस वाक्य में साधान और मिस्र वाक्य मेल संयोजक अपवे द्वारा जुड़े होते हैं द्वारा होता है उसे कहते हैं ठीक है मतलब मिस्र वाक्य और साधान वाक्य तो क्या बोलेंगे, मिश्र बाग के बोलेंगे, सहिक तो बाग के बोलेंगे, या प्रशन बाचक बाग के बोलेंगे, तो सहिक तो बाग के बोलेंगे, देखो, साधानों मिश्र तो जुड़ी रहे हैं, तो साधानों तो साधानों तो सरल तो होगा नहीं, मिश्र भी होगा न है या तुमको तुझे मुझे पढ़ाना है ये भी ठीक हो सकता है तुझे मुझे पढ़ाना है ठीक है और क्या सोची जरा तुमको वर्ड थोड़ा से अटपटा सा लग रहा है तुमको मुझे पढ़ाना है ठीक है तुमको की जगे हम अगर आपको लगा दें आपको मुझे पढ़ाना है, यह जाता सही लग रहा है, तो हमारा यह option इसका सही हो जागा, यह word हमारा नहीं होना चाहिए तुमको, तुमको अठा देंगे तुमको की जगे हम लगा सकते हैं, आपको मुझे पढ़ाना है, ठीक है, अब ऐसे भी तुमको की बहाशा हमें नहीं बोलनी है, जिस वाक्य में कर्म के अनुसार किरिया में परिवर्तन होता है, उस वाक्य को कहते हैं, क्या कहते हैं कत्य वाच्चे, कर्म वाच्चे, भाव वाच्चे या फिर सयक्त वाच्चे कहती है तो इस question का right answer हो जाय कर्म वाच्चे कहती है क्या कहते हैं उसे कर्म वाच्चे कहती है आगे देखते हैं मा ने बाजार से कपड़ा क्या कपड़ा खरीदा तो रेखांकित शब्द का कारक बताईए ठीक है, तो यह रेखांकित शब्द है यह कपड़ा, कपड़े का कारक हमें बताना, तो मा ने वाजार से कपड़ा खरीदा, ठीक है तो इस question का जो right answer बनेगा वो बनेगा हमारा क्या? C option, कर्म कारक करता ने करम से, ठीक है, तो कर्म कारक बनेगा, क्या बनेगा, कर्म कारक, आगे बात करें हम लोग, पीड से पत्ते गिरती हैं, तो देखो, पत्ते गिरती हैं, तो करता कारक है, अपदान कारक है, कर्न कारक है, या सम्मंद कारक है, तो इस कुश्चिन का राइट हो जाएगा, अपादान का रहा है बन अपादान हो रहा है पीड़ से पत्ता गिरते हैं पत्ते गिरते हैं तो अपादान हो रहा है विकल्पों में pulling Šब्द का chain करना है तो pulling Šब्द पढ़ लेते हैं option है तेजस्वी, तपस्विणी, हंसणी या पिर परोप कारणी तो ये तीनों सब्द जो दे रकने ये वाला और ये वाला तीनों सब्द जो है आपके स्टिरिलिंग है और आपका E yaw option ही आपका क्या है तेजोस्वी pulling शब्द है आगे बात करें हम लो, कोवा के इस्त्रिलिंग के निर्धारण के लिए क्या किया जाता है,'d歌 में हम कौनसास वर्ड लगाएंगे आगे पीछे, जिससे क्या है कि ये स्त्रिलिंग बन जाएगा, ठीक है, तो कोई के अंत में E लगाते हैं, कोई, कोई के अंत में आनी लगाते हैं, कोई के पहले इस्त्री लगाते हैं, तो इस्त्री कोई, कोई के पहले मादा लगाते हैं, तो मादा कोई, तो ये ज़्यादा सही है, D option is right, ठीक है, D option is right, मादा कोई बोलेंगे तो वो इस्त् भूत काल में है तू आता तो में जाता मोहन आया सीता गई वे आया था सरकारं ने अंशते प्रती भूती प्रती पूर्ती की है सरकार ने अंशते प्रती पूर्ती की है इस वाक्य में किस प्रकार का क्रिया विशेशन का प्रियोग किया गया है प्रिती वाचक, काल वाचक, परिमाण वाचक या फिर इस्थान वाचक तो इसमें जो है परिमाण वाचक का क्रिया विशेशन का प्रियोग किया गया है सरकार ने अंशत है मतलब जो जितना था जो अंशत है वो पूरा अंशत है प्रतिभूती की है तो परिमाण बता जा रहा है भजन बता जा रहा है अब देखिए हमने question 44 कर ली है बस मातर 6 question रह गए है तो आपको मैं याद दिला दू और आपको बहुत बहुत धन्यवाद कहा दू कि आपने हमारे चैनल को subscribe कर दिया, like कर दिया और share कर दिया बस comment box में comment करना रह गया होगा तो आप comment box में comment भी कर दीजिए जो बहन भाई करना ये सब भूल गए है, subscribe, like, share तो वो please like, share, subscribe कर दीजिए और comment box में comment भी कर दीजिए तो चलिए आगे चलते है, question आगे भी देखते हैं, बहुत important question में करा रहा हूँ, चलिए मैं सोचता हूँ, आप subscribe कर चुके होँगे तो चलिए आगे देखते हैं निमनिम बरतनी में इदरश्टी से अशुद, अशुद सब्द, अशुद बताना है न, ठीक है, तो option पढ़ लेते हैं, अनुशंगिक, अध्यात्मिक, इतिहासिक, या फिर दायत्व, तो इसमें जो है, इतिहासिक शब्द जो है, ये आपका गलत है, इसको हम कैसे अध्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात् तो आदनिक भारती भासाओं को जो विकास हुआ है, वो अपभरंश से हुआ है, किस से हुआ है, अपभरंश से हुआ है, निमलेकित आदनिक भासाओं में से किसका संबंद अपभरंश की पैशाली बोली से है, बोली से है, अपभरंश की पैशाली बोली से है, राजिस्थानी का गुजराती का पंजावी का या फिर बंगाली का तो इस question का जो right answer बनेगा वो पंजावी पंजावी भाषा का संबंद जो है अप भरंस की पेशाली बोली से है अब आगे है एफीडेविट क्या है वर्ड एफीडेविट का हिंदी अनुबात क्या बनेगा option पढ़ लेते हैं शपत्पत्र प्रस्ताव समायोजन या फिर विवरा तो आप साथ सभी जानते होंगे एफीडेविट देना शपत्पत्र देना तो इह option इसका सही हो जाएगा एफीडेविट का मड़क क्या हुता है शपत्र प्रस्त देना अब जैसे कि यहाँ पर और भी बड़ दे आपका उर भी शब्द है जैसे कि एक बिवरण और रहा गया है तो बिवरण शब्द का हुता है डेसक्रिप्शन सक्कीरप्सिन है हमारा जैसा कि उसमें उल्ले किया गया है यतोंकत विशह जैसा कि बताया जा चुका है समेकित रिपोर्ट प्रस्तुत की जाए तो यह option इसका सही होगा जैसा कि उसमें उल्ले किया गया है वही है इस तरह से आगे और लाच कुशन है आची गलास का शुद्ध सब्द चुन्ना है हमें प्रती नीधी प्रती निधी और प्रती नीधी तो बी option इसका सही होगा प्रती निधी सभी पर छोटी की मातर लगेगी प्रती निधी पर ठीक ऐसे याद रखेंगे आप लोग तो हमने 50 कुशन कर लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद आपने चैनल को सब्सक्राइब किया लाइक किया शेयर किया थैंक्स पर वाचिंग वीडियो टेक कियर भाई भाई धन्यवाद